हेलो गाइस, तो आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ टॉप फाइव Best Laptops की वीडियो जो आपको अंडर फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ के देखने को मिलेंगे। और साथ में मैं इस वीडियो में सिर्फ उन्हीं Laptop की बात करूँगा जो ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में लॉन्च हुए होंगे और जो इंटेल पे बेस्ड होंगे। हमें ए एम डी वाले प्रोसेसर से कोई लेन देना नहीं है, जो इंटेल पे बेस्ड होंगे उन्हीं प्रोसेसर वाले Laptop के बारे में हम इस वीडियो के अंदर बात करेंगे। मैं आपको क्लियर कर दूंगा कि कौन से इंटेल वाले प्रोसेसर की तरफ आपको जाना है और कौन सी जनरेशन की तरफ नहीं जाना है, और ऐसे best Laptops बता दूंगा जो थर्टी थाउजेंड से लेके फोर्टी थाउजेंड के बीच में आएंगे और वो आपके लिए बेस्ट रहेंगे। तो मेरा नाम है Sahil Tilwani and welcome to my channel Techie Trends. तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो अब हम बात करते हैं जो मिनिमम स्पेसिफिकेशंस हमारे Laptop में होने चाहिए अगर हम उसे थर्टी थाउजेंड से लेके फोर्टी थाउजेंड के बीच में ले रहे हैं तो उसमें मिनिमम कम से कम एट जी बी की RAM, five one two G B की एस एस डी स्टोरेज होनी चाहिए। सेकंड चीज़, उसके अंदर हमारे पास में एच डी वेबकैम होना चाहिए, फुल एच डी डिस्प्ले होनी चाहिए। साथ ही में उसके अंदर हमें इंटेल का प्रोसेसर अगर हम बात करते हैं तो आई थ्री ट्वेल्व जनरेशन और थर्टीन जनरेशन होना चाहिए और आई फाइव भी हमारे पास में ट्वेल्व जनरेशन होना ही चाहिए। हमें इलेवन जनरेशन वाले प्रोसेसर की तरफ देखना ही नहीं है, इलेवन जनरेशन वाले प्रोसेसर की तरफ हमको जाना ही नहीं है। हमें ट्वेल्व जनरेशन और थर्टीन जनरेशन वाले ही प्रोसेसर चाहिए, उसी पे बेस हमें Laptop चाहिए। आप स्क्रीन पे देख ही रहे होंगे कि जो हमारे ट्वेल्व जनरेशन और थर्टीन जनरेशन वाले प्रोसेसर्स है वो ज़्यादा बेटर है परफॉर्मेंस वाइज, और साथ ही में पावर एफिशिएंसी में भी हमारे पास में जो ट्वेल्व जनरेशन वाले थर्टीन जनरेशन वाले जो प्रोसेसर है वो इलेवन जनरेशन और टेन जनरेशन वाले से बेस्ट है। तो अब हम बात करते हैं top 5 Best Laptops के बारे में। तो सबसे फर्स्ट नंबर पर जो Laptop आता है वो है इन्फिनिक्स की तरफ से Infinix X3 Slim। इसकी जो करंट प्राइस है वो थर्टी थाउजेंड रुपीज़ आ रही है और कार्ड ऑफर्स के साथ में आपको ये टू थाउजेंड और सस्ता देखने को मिल जाएगा। वैसे मैंने इन सारे Laptops की जो Best Buying Links है वो अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है, तो आप डायरेक्टली वहीं पर जाके और भी स्पेसिफिकेशंस देख सकते हो, लोगों के रिव्यूज़ देख सकते हो और वहीं से आप डायरेक्टली ख़रीद भी सकते हो। तो इस Laptop में हमें इंटेल का I three का ट्वेल्थ जनरेशन प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। साथ में इसके अंदर हमें eight G B L P D D R four X RAM देखने को मिलती है और फाइव वन टू जी बी की एस एस डी स्टोरेज देखने को मिल जाती है। फोर्टीन इंच का एक फुल एच डी डिस्प्ले देखने को मिल जाता है जिसकी ब्राइटनेस थ्री हंड्रेड निट्स तक जाती है। और साथ में अगर हम बात करें इसकी वेट की तो इसको हम अल्ट्रा लाइट वेट बोल सकते हैं क्योंकि सिर्फ वन पॉइंट टू फोर के जी का वेट है इसका, बहुत ही हल्का है Laptop और साथ में वेरी थिन भी आता है, बहुत पतला भी है Laptop. इसके अंदर अगर हम बात करते हैं तो इसमें टाइप सी चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिल जाता है, सिक्सटी फाइव वोल्ट का टाइप सी चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिल जाता है। अगर हम बात करें नियर अबाउट इस रेट में बहुत कम ही कंपनियां होती है जो हमें टाइप सी चार्जिंग सपोर्ट देखने को देती है। साथ में इसके अंदर हमें नाइन टू टेन आवर्स का बैटरी बैकअप भी देखने को मिल जाता है, जो कंपनी क्लेम करती है कि नाइन टू टेन आवर्स का हमें नॉर्मल यूजेज पे बैटरी बैकअप देखने को मिल जाएगा। ये भी अच्छी चीज़ है, बैटरी बैकअप भी अच्छा है। साथ में इसके अंदर हमें वेबकैम में फ्लैश भी देखने को मिलता है।
जो ज़्यादातर कंपनियों में नहीं देखने को मिलता है। वेबकैम के साथ में फ्लैश तो नहीं देखने को मिलता है, सिर्फ इन्फिनिक्स ही दे रही है हमें, और इसमें बैकलिट कीबोर्ड भी देखने को मिल जाता है। वैसे अगर हम एक चीज़ देखें तो इन्फिनिक्स इतनी सस्ती रेट में इतने सारे फीचर्स तो प्रोवाइड कर ही देती है, जैसे कि हमारे पास में 65 वोल्ट का टाइप सी चार्जिंग सपोर्ट हो गया, अच्छा बैटरी बैकअप हो गया, और साथ में बैकलिट कीबोर्ड भी देखने को मिल रहा है। प्रोसेसर भी हम बात करें तो अच्छा है, रैम भी हमारे पास में L P D D R four X की रैम देखने को मिल रही है। तो इस रेट में हमारे पास में ये Laptop है तो वैसे अच्छा, लेकिन सिर्फ एक चीज़ की कमी है कि इन्फिनिक्स की ब्रांड वैल्यू इतनी ज़्यादा नहीं है। अगर आपको इन्फिनिक्स कंपनी पे ट्रस्ट है तो आप नो डाउटेडली इसकी तरफ जा सकते हैं। एक अच्छा Laptop है, हम बात करें फीचर्स वाइज जो ये प्रोवाइड कर रहा है उसमें तो ये Laptop बहुत ही अच्छा है, तो आप इसकी तरफ जा सकते हैं। अगर आपके लिए इन्फिनिक्स कंपनी ट्रस्टवर्दी है तो आप इसकी तरफ जा सकते हैं। वैसे मेरा एक सजेशन है, आप चेक कर लीजिएगा कि आपका जो घर है, आप जिस एरिया में रहते हैं उस एरिया में, उस सिटी में जो भी आप Laptop जिस भी कंपनी का ख़रीदे उस कंपनी का सर्विस सेंटर आसपास होना चाहिए, ताकि अगर मान लीजिए कोई इशू आ भी जाए तो आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं आए, आप सर्विस सेंटर पे चले जाए और उसी जगह पे सॉल्व भी हो जाए। तो एक चीज़ आप देख लीजिएगा कि जिस भी एरिया में आप रह रहे हैं उसके आसपास वाली सिटी या उसी सिटी में मिल जाए, जिस भी कंपनी का आप Laptop ले उसका सर्विस सेंटर होना चाहिए तो बेस्ट रहेगा। तो सेकंड नंबर पर जो हमारे पास में Laptop आता है वो है एसर की तरफ से Acer Extensa. अगर हम इसकी बात करें तो इसकी करंट प्राइस 32,990 है। कार्ड डिस्काउंट के साथ में आपको 30,990 का देखने को मिल जाएगा। इसमें अगर हम बात करते हैं तो इसमें हमें एट जी बी की रैम देखने को मिलती है L P D D R five, यानी अगर हम प्रीवियस वाले Laptop से कंपैरिजन करें तो इसमें जो हमें रैम देखने को मिल रही है वो ज़्यादा बेटर है। और साथ में अगर हम बात करते हैं फाइव वन टू जी बी की एस एस डी स्टोरेज देखने को मिलती है और एस एस डी स्टोरेज भी जो है वो जेन फोर की है। तो लेटेस्ट एस एस डी स्टोरेज देखने को मिल रहा है, लेटेस्ट रैम देखने को मिल रही है। तो हम स्पीड की बात करें तो ऑब्वियसली ये थोड़ी ज़्यादा तेज़ होगा। अगर हम इसके प्रोसेसर की बात करते हैं तो इसमें हमें आई थ्री का twelve generation N three zero five processor देखने को मिलता है। एन थ्री ज़ीरो फाइव प्रोसेसर हमने प्रोसेसर्स की अभी बात की थी, उसमें मैंने आपको बता दिए थे सबके सी पी यू और बेंचमार्क, तो उसका भी मैंने बता दिया था। ये लेटेस्ट लॉन्च हुआ हुआ प्रोसेसर है, ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में ही लॉन्च हुआ है। इसके अंदर अगर हम बात करते हैं तो 15.6 इंच की एक फुल एच डी डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। इसकी वेट की बात करें तो ये भी लाइट वेट है, ऐसे बड़ा Laptop है, 15.6 इंच का डिस्प्ले देखने को मिल रहा है। तो ये हमें 1.7 केजी का वेट है इसका Laptop का। इसमें हमें बैटरी बैकअप की बात करते हैं तो फाइव टू सिक्स आवर्स का जो नॉर्मल बैटरी बैकअप सारे Laptop में हमें मिलता ही है, इसमें भी हमें मिल जाता है। एम एस ऑफिस इसमें हमें एक खासियत है जो पिछले वाले Laptop में नहीं थी कि इसमें हमें एम एस ऑफिस 2021 की लाइफ टाइम एक्सेस देखने को मिलती है। तो जिन स्टूडेंट्स को या जिन ऑफिस वर्कर्स को ऐसे M S office pre install चाहिए होता है तो उनके लिए ये Laptop बेस्ट रह सकता है। पिछले वाले Laptop में हमें एम एस ऑफिस नहीं देखने को मिलता था और इसमें भी हमें टाइप सी चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिल जाता है। तो इसमें यह भी फ़ायदा है कि इसमें भी हमें टाइप सी चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिलता है। बट एक चीज़ है, इसके अंदर हमें जो कोन की बात करते हैं, इसके कोन्स की बात करें तो इसमें हमें बैकलिट कीबोर्ड नहीं देखने को मिलता है।
अगर आपको बैकलिट कीबोर्ड के बिना भी चला सकते हो काम तो ये भी एक अच्छा Laptop है। इस रेट के अंदर नियर अबाउट आपको ऑफर्स के साथ में थर्टी वन थाउजेंड का देखने को मिल रहा है, तो ये भी एक अच्छा Laptop है, इसकी तरफ भी जा सकते हो। वैसे मैं एक बात क्लियर कर दूं तो ये जो ज़्यादातर मैं Laptops की बात कर रहा हूँ इस रेंज के अंदर, वो ऐसे नॉर्मल यूसेज के लिए बात कर रहे हैं, हम ज़्यादा हैवी टास्क वाले की बात नहीं कर रहे जिनको हैवी गेमिंग करनी है या हैवी वीडियो एडिटिंग करनी है, बहुत पावरफुल सॉफ्टवेयर चलाने हैं जिनको, उनके लिए नहीं हम बात कर रहे। जिनको नॉर्मल यूसेज करनी है, नॉर्मल गेमिंग करनी हो, नॉर्मल वीडियो एडिटिंग करनी हो, तो नॉर्मल वर्क्स आराम से इन सारे Laptops में हो जाएंगे। बट लेकिन अगर हम बात करते हैं हैवी वीडियो एडिटिंग वाले, हैवी गेमिंग के लिए चाहिए, तो उसके लिए हमें आई फाइव की तरफ जाना चाहिए। ये हमने अभी I three की बात करी है, हम आई फाइव वाले भी आगे बात करेंगे तो आपके लिए वो ज़्यादा बेटर रहेंगे। तो थर्ड नंबर पर जो हमारे पास में Laptop आता है वो है डेल की तरफ से डेल कोर New Inspiron 15। अगर हम इसकी बात करें तो ये वैसे लेटेस्ट लॉन्च हुआ नहीं है। मैंने इस Laptop को इसलिए इंक्लूड किया है क्योंकि जिन लोगों को ऐसा ही Laptop खरीदना है जो डेल या एचपी की तरफ से हो, एसर की तरफ नहीं जाना है, इन्फिनिक्स की तरफ नहीं जाना है या दूसरी किसी भी कंपनी की तरफ नहीं जाना है, डेल या एचपी वाला ही Laptop चाहिए, तो मैंने उन लोगों के लिए इसको इंक्लूड किया है इस वीडियो के अंदर। अगर इसकी हम बात करते हैं करंट प्राइस की, तो इसकी करंट प्राइस 36,940 की देखने को मिल रही है। कार्ड ऑफर्स के साथ में ये आपको 34,940 की देखने को मिल जाएगी। इसके अंदर हमें इंटेल का I three twelve generation processor देखने को मिल जाता है। इसमें हमें eight G B D D R four RAM देखने को मिलती है और five one two G B का एस एस डी स्टोरेज देखने को मिलता है। वैसे अगर हम बात करें रैम तो ये D D R four RAM देखने को मिल रही है। हमारे पिछले जो दोनों Laptops थे उन दोनों में ज़्यादा अच्छी रैम क्वालिटी देखने को मिल रही थी। एक में हमें D D R four X देखने को मिल रही थी और एक में हमें डी डी आर फाइव देखने को मिल रही थी। इसमें हमें 15.6 इंच का एक फुल एच डी डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। साथ ही में अगर हम इसकी वेट की बात करें तो इसमें हमें 1.65 केजी का वेट देखने को मिल जाता है। लाइट वेट ही हुआ क्योंकि 15.6 इंच का एक बड़ा डिस्प्ले देखने को मिल रहा है हमें इस Laptop में। और साथ ही में अगर हम बात करते हैं तो इसमें भी हमें battery backup five to six hours का नॉर्मली जो देखने को मिलता है वो मिल ही जाएगा। और इसमें भी हमें M S Office twenty twenty one pre install देखने को मिलता है। तो जिन ऑफिस वर्कर्स को या जिन स्टूडेंट्स को एम एस ऑफिस चाहिए उनके लिए बेस्ट रह सकता है। और जिन लोगों को डेल का ही Laptop खरीदना है, दूसरी कंपनी का Laptop नहीं खरीदना है, उनके लिए भी ये बेस्ट रह सकता है। अगर आप दूसरी कंपनी की तरफ भी जा सकते हो, आपको दूसरी कंपनी में कोई ऐसा दिक्कत नहीं है, आपको इन्फिनिक्स कंपनी में भी ट्रस्ट है, एसर कंपनी का भी आप लेना पसंद कर सकते हो, तो आप इस Laptop को स्किप कर सकते हो। मैं आगे जो आपको ऑप्शंस बताऊंगा वो ज़्यादा बेटर रहेंगे। तो फोर्थ नंबर पर जो हमारे पास में Laptop आता है वो भी है इन्फिनिक्स की तरफ से Infinix X3 Slim। अगर हम इसकी बात करें तो इसकी जो करंट प्राइस है वो thirty seven thousand nine hundred ninety की है। कार्ड ऑफर्स के साथ में ये आपको thirty five thousand nine hundred ninety का देखने को मिल जाएगा। इसके अंदर अगर हम बात करते हैं तो इसमें हमें इंटेल का I five twelve generation processor देखने को मिल जाता है।
और वहीं पिछले वाले Laptop में हमें इंटेल का I three twelve generation processor देखने को मिलता है, तो इसमें प्रोसेसर वाइज अपग्रेडेशन देखने को मिल रहा है हमें। तो जिन लोगों को ऐसा नॉर्मल से ज़्यादा वीडियो एडिटिंग करनी है, जिनको ज़्यादा वीडियो एडिटिंग के लिए चाहिए या ज़्यादा गेमिंग के लिए चाहिए, एकदम ज़्यादा हैवी वाली नहीं मान सकते, बट थोड़ी ज़्यादा वीडियो एडिटिंग करनी है, थोड़ी ज़्यादा उनको गेमिंग करनी है, तो उनके हिसाब से उनको आई फाइव वाले प्रोसेसर की तरफ जाना चाहिए इंस्टेड ऑफ I three वाले। तो उस हिसाब से ये वाला प्रोसेसर ज़्यादा बेस्ट रह सकता है, ये वाला Laptop ज़्यादा बेस्ट रह सकता है। इसके अंदर अगर हम बात करते हैं तो इसमें हमें सिक्सटीन जी बी की D D R four X RAM देखने को मिलती है। अगर रैम की भी बात करें तो पिछले वाले जो सारे Laptop हमने बात की उसमें हमें एट जी बी की रैम देखने को मिलती थी, इसमें हमें सिक्सटीन जी बी की रैम देखने को मिल रही है। साथ में five one two G B का एस एस डी स्टोरेज देखने को मिल रहा है। अल्ट्रा लाइट वेट तो है ही सही, जैसा हमने बोला ये one point two four K G का देखने को मिलता है। साथ ही में जो हमने बात की थी सारे के सारे जो फीचर्स की हमने पिछले वाले इन्फिनिक्स Laptop में बात की थी सेम टू सेम ही है सारी। 65 वोल्ट की टाइप सी चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिल जाता है, एक अच्छा खासा बैटरी बैकअप देखने को मिल जाता है एट टू नाइन आवर्स का, 14 इंच का डिस्प्ले देखने को मिल जाता है, 300 निट्स की पीक ब्राइटनेस देखने को मिल जाती है, बैकलिट कीबोर्ड देखने को मिल जाता है। तो ये सारे जो फीचर्स है बाकी सारे फीचर्स सिमिलर है, बस इसमें जो अपग्रेड हुआ हमने आपको बता दिया कि इसमें रैम हमें सिक्सटीन जी बी की देखने को मिल रही है और साथ ही में हमें इंटेल का आई फाइव ट्वेल्व जनरेशन प्रोसेसर देखने को मिल रहा है। तो इसमें एक चीज़ की कमी है, यह है कि एम एस ऑफिस इसमें हमें देखने को नहीं मिलता है और पिछले वाले इन्फिनिक्स में भी नहीं देखने को मिलता था। तो जिन लोगों को, जिन स्टूडेंट्स को एम एस ऑफिस की ज़रूरत है वो अगर खुद से डाउनलोड कर सकते हैं तो ठीक है, अगर उन नहीं डाउनलोड कर सकते, उन्हें M S office pre install चाहिए ही चाहिए, तो वो इस वाले Laptop को स्किप कर सकते हैं। अदरवाइज़ ये एक अच्छा ऑप्शन है, आप इसकी तरफ जा सकते हो। अगर आपको इन्फिनिक्स ब्रांड पे ट्रस्ट है तो आप इसकी तरफ जा सकते हो आसानी से, ये भी एक अच्छा Laptop है। तो फिफ्थ नंबर पर जो हमारे पास में Laptop आता है वो है एम एस आई की तरफ से MSI Modern 14। अगर हम इसकी बात करते हैं, इसकी करंट प्राइस जो आ रही है वो forty two thousand nine hundred ninety आ रही है और अगर ऑफर्स के साथ में अगर हम बात करते हैं तो ये हमें thirty nine thousand nine hundred ninety का देखने को मिल जाएगा। इसमें हमें I three thirteen generation processor देखने को मिलता है। तो अभी तक हमने जितने भी बात की Laptops की उसमें हमें ट्वेल्व जनरेशन वाले ही प्रोसेसर देखने को मिल रहे थे। इसमें हमें इंटेल का आई थ्री थर्टीन जनरेशन पे बेस्ड प्रोसेसर देखने को मिलता है, जो लेटेस्ट लॉन्च हुआ है हमारे पास में ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में ही लॉन्च हुआ हुआ है। इसमें हमें 14 इंच की डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, 250 निट्स की ब्राइटनेस देखने को मिल जाती है। अगर हम इसकी वेट की बात करें तो ये भी लाइट वेट ही Laptop है, वन पॉइंट फोर के जी का देखने को मिलता है हमें। इसमें हमें एट जी बी की RAM D D R four RAM देखने को मिलती है और फाइव वन टू जी बी का एस एस डी स्टोरेज देखने को मिल जाता है। इसमें हमें बैकलिट कीबोर्ड देखने को मिल जाता है, इसमें भी हमें टाइप सी चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिल जाता है। बैटरी बैकअप की बात करते हैं तो हमारे पास में फाइव टू सिक्स आवर्स का जो नॉर्मल बैटरी बैकअप सारे Laptop में देखने को मिलता है नॉर्मल यूजेज पे।
वो इसमें भी हमें देखने को मिल जाता है। तो ये भी एक अच्छा ऑप्शन है। तो जिन लोगों को ऐसे थर्टीन जनरेशन वाला प्रोसेसर चाहिए, जिनको लेटेस्ट लॉन्च प्रोसेसर चाहिए, तो वो इसकी तरफ जा सकते हैं। अदरवाइज़ जिन लोगों को आई फाइव वाला प्रोसेसर चाहिए, इस वाले Laptop में हमारे पास में आई फाइव का ट्वेल्व जनरेशन वाला भी वेरिएंट है, वो आपको और वन थाउजेंड सस्ता देखने को मिल जाएगा। तो उसकी भी मैं लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूंगा। तो इन दोनों में से आपको अगर I three thirteen generation की तरफ जाना है तो आप उसकी तरफ जा सकते हो, नहीं तो अगर आपको आई फाइव ट्वेल्व जनरेशन वाला Laptop लेना है तो आप उसकी तरफ भी जा सकते हो। It's your choice. आपको जो Laptop ज़्यादा अच्छा लगे, जो आपको Laptop ज़्यादा सही प्राइस में मिले, आप उसकी तरफ जा सकते हो। वैसे मैंने एक चीज़ आपको बताई दी है कि आप Laptop लो उससे पहले एक चीज़ चेक कर लीजिएगा कि आपकी सिटी में, आपके एरिया में उसका सर्विस सेंटर होना ही चाहिए, ताकि आपको ज़्यादा दिक्कत ना आए, या आसपास वाली सिटी में तो होना ही चाहिए, ताकि अगर मान लीजिए कोई इशू आता है तो आपको ज़्यादा प्रॉब्लम ना आए। तो ये हो गए हमारे सारे पांचों Laptop जो हमें थर्टी थाउजेंड से लेके फोर्टी थाउजेंड के बीच में दिखने को मिल जाते हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लग गई हो तो वीडियो लाइक करके जाइएगा, और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करके जाइएगा। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।